आज अखिलेश भैया कहें कि उत्तर प्रदेश में भाजपा को रोकने के लिए हमें छोटे भाई की जरूरत है, मैं उसको कुछ नहीं दूंगा, वो आ जाए और इस गठबंधन को चुनाव लड़ाए, तो आज चंद्रशेखर बहुजन समाज के हित के लिए सब कुछ त्याग कर अपने लोगों को समझाकर आ जाएगा। लोकसभा चुनाव के पहले चरण की वोटिंग में करीब करीब दो हफ्ते का ही वक्त बचा है। सभी राजनीतिक दल टिकट बंटवारे और चुनाव प्रचार में जुटे हुए हैं। नामांकनों का सिलसिला भी जारी है। भीम आर्मी के प्रमुख Chandra Shekhar Azad UP की Nagina Lok Sabha सीट से चुनाव लड़ने का दावा ठोक चुके हैं। इस बीच उनका एक वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो जिसमें वो कह रहे हैं, आज अखिलेश भैया कहें कि उत्तर प्रदेश में भाजपा को रोकने के लिए हमें छोटे भाई की जरूरत है, मैं उसको कुछ नहीं दूंगा, वो आ जाए और इस गठबंधन को चुनाव लड़ाए, तो आज चंद्रशेखर बहुजन समाज के हित के लिए सब कुछ त्याग कर अपने लोगों को समझाकर आ जाएगा। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर Samajwadi Party के युवजन सभा के प्रदेश सचिव वीरेंद्र कुमार यादव ने चंद्रशेखर का ये वीडियो शेयर किया है। इसके कैप्शन में लिखा, Akhilesh Yadav जी मुझे शामिल कर लें, मैं एक भी सीट नहीं मांगूंगा, Chandra Shekhar Azad. इसके अलावा एक्स पर बीएसपी सोशल मीडिया नाम के अकाउंट से भी इस वायरल वीडियो को शेयर किया गया है। क्या Chandra Shekhar Azad का Akhilesh Yadav को लेकर दिया गया बयान हालिया चुनाव के संदर्भ में है? कुछ कीवर्ड सर्च करने पर हमें बीबीसी हिंदी की वेबसाइट पर 17 फरवरी 2022 को छपा एक इंटरव्यू मिला। इस इंटरव्यू में चंद्रशेखर ने कहा कि यदि अखिलेश ये कहेंगे कि UP में बीजेपी को रोकने के लिए उन्हें चंद्रशेखर की ज़रूरत है, तो वो बिना एक सीट लिए भी उनके साथ जाने को तैयार हैं। इससे हमें एक हिंट मिला कि चंद्रशेखर का अभी वायरल हो रहा बयान संभवतः दो साल पुराना है। कुछ कीवर्ड सर्च करने पर हमें टीवी नाइन भारतवर्ष के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर 16 जनवरी 2022 को अपलोड किया गया एक वीडियो मिला। वीडियो में चंद्रशेखर के उस बयान को देखा जा सकता है जिसे अभी का बताकर शेयर किया जा रहा है। उस वक्त UP में विधानसभा चुनाव को लेकर भीम आर्मी और सपा में गठबंधन होने की चर्चा चल रही थी। लग रहा था कि चंद्रशेखर और Akhilesh Yadav दोनों साथ में चुनाव लड़ेंगे, लेकिन उस दौरान चंद्रशेखर ने एक प्रेस वार्ता कर अखिलेश को दलित विरोधी बता दिया। इसके बाद दोनों के बीच बात नहीं बन सकी। दिसंबर 2022 में UP की खतौली और रामपुर विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव में दोनों की सियासी दोस्ती बन गई थी। दोनों ने एक दूसरे का साथ दिया और बीजेपी को खतौली सीट पर पटकनी देने में निर्णायक भूमिका निभाई। ऐसा माना जा रहा था कि लोकसभा चुनाव में फिर से दोनों एक साथ आएंगे, लेकिन मीडिया रिपोर्ट के अनुसार Akhilesh Yadav ने Nagina Lok Sabha सीट से मनोज कुमार को उम्मीदवार बनाकर चंद्रशेखर को झटका दे दिया है। गौरतलब है कि बीते दिनों Chandra Shekhar Azad को केंद्र सरकार ने वाई प्लस कैटेगरी की सुरक्षा मुहैया कराई है। उन्हें यह सुरक्षा आईबी की रिपोर्ट के आधार पर दी गई है। चंद्रशेखर ने नगीना सीट से अपना नामांकन दाखिल कर दिया है और आज तक की रिपोर्ट के अनुसार उन्हें इसके बाद से धमकियां मिल रही थीं। कुल मिलाकर Chandra Shekhar Azad की Akhilesh Yadav के साथ गठबंधन करने वाली बात दो साल पुरानी है। उन्होंने हाल फिलहाल ऐसा कोई बयान नहीं दिया है। इस वीडियो में इतना ही। ये Padtaal आपके लिए की थी हमारे साथी शुभम ने। देश दुनिया के तमाम खबरें देखते रहिए The Lallantop पर। शुक्रिया।